Hello friends, welcome to home food recipes. आज हम बनाएंगे boondi ke laddu। Boondi ke laddu छोटे बड़े सभी को बहुत ही पसंद आते हैं। तो आज मैं आपको परफेक्ट मेज़रमेंट के साथ घर पे मिठाई की दुकान जैसे boondi ke laddu कैसे बनाने हैं वो सिखाऊंगी। इस लड्डू को बनाना बहुत ही आसान है, बस आपको बैटर बनाने में और चाशनी बनाने में ही ध्यान रखना पड़ता है। तो चलिए इसे कैसे बनाना है वो हम देख लेते हैं। सबसे पहले तो हम चाशनी बना लेंगे। तो एक सॉस पैन में हम डेढ़ कप चीनी ऐड करेंगे। ये 200 सौ एम एल वाला मेरा एक कप है, तो दूसरा आधा कप भी मैं डाल देती हूँ। अब डेढ़ कप चीनी के सामने हमें इसमें एक कप पानी डालना है। तो 200 सौ एम एल मैंने इसमें पानी डाला है और अच्छे से इसे मिक्स करके गैस की फ्लेम स्लो रख के पहले तो हम चीनी को मेल्ट होने देंगे। अब चीनी हमारी तीन से चार मिनट बाद मेल्ट हो गई है, तो गैस की फ्लेम हम मीडियम करेंगे और इसकी एक तार की चाशनी बनाएंगे। अभी तो सिर्फ चीनी हमारी मेल्ट ही हुई है, चाशनी हमारी चिपचिपी लग रही है, लेकिन इसमें कोई भी तार नहीं बन रहा है, तो इसे हमें और पकाना पड़ेगा। कुछ देर और पकाने के बाद इसमें हम ऐड करेंगे वन फोर्थ टीस्पून इलायची पाउडर। इससे लड्डू का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। और अब हम इसके तार भी चेक कर लेते हैं। तो जो कलछे के ऊपर चिपका हुआ है उसे हम उंगली और अंगूठे के बीच लेकर चेक करेंगे तो हमें एक तार बनता हुआ दिखाई दे रहा है। तो अब हमें इसे ज़्यादा नहीं पकाना है, इसके ऊपर हम ढक्कन ढक के इसे साइड पे रख देंगे ताकि चाशनी ठंडी ना हो जाए। अब हम बैटर बना लेंगे। तो एक बाउल के ऊपर मैंने एक बड़ी छन्नी रख दी है, उसमें हम डेढ़ कप बेसन छान लेंगे। बेसन आप यहाँ पे देख सकते हैं इसमें कितनी सारी गुठलियाँ हैं, तो इसे छानना बहुत ज़रूरी है। गुठलियाँ हो या ना हो, जब भी ये लड्डू बनाए तो बेसन को हम एक बार छान लेना है। दूसरा भी आधा कप मैंने डाल दिया है। अब हम इसे एक स्पैचुला की मदद से घिसते हुए छान लेंगे ताकि बैटर जो है वो हमारा एकदम स्मूथ बने। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सारा बेसन मैंने छान लिया है और मैंने यहाँ पे गाय छाप बेसन का यूज़ किया है। तो मेज़रमेंट आपने देख लिया ना, डेढ़ कप बेसन के सामने हमने डेढ़ कप चीनी ली थी। अगर आपको एकदम ज़्यादा मीठा चाहिए तो आप दो कप चीनी भी ले सकते हैं। अब इसमें हम एक कप यानी कि 200 सौ एम एल पानी डालेंगे और थोड़ा पतला हमें बैटर रेडी करना है। थोड़ा थोड़ा पानी पानी डालते जाएंगे और विस्कस की मदद से हमें मिक्स करते रहना है। तो यहाँ पे सारा पानी मैंने डाल दिया है। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस बैटर में ज़रा सी भी गांठें नहीं रहनी चाहिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पोरिंग कंसिस्टेंसी का मैंने यहाँ पे बैटर रखा है। बैटर एकदम ज़्यादा गाढ़ा और एकदम ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए, वरना हमारी जो बूंदी है वो परफेक्ट गोल नहीं बनेगी। अब इसमें हम ऐड करेंगे वन एट टीस्पून बेकिंग सोडा। जो खाने वाला सोडा आता है वो हमें वन एट टीस्पून लेवल करके ही लेना है। और दो चुटकी जितना हम इसमें केसर येलो फूड कलर ऐड करेंगे। ये कलर आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएगा और कलर टोटली ऑप्शनल है, आपके पास नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। इससे हमारे लड्डू बहुत ही अच्छे दिखेंगे पर टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, तो आप स्किप करना चाहे तो भी कर सकते हैं। अच्छे से मैंने सब कुछ मिक्स कर लिया है। तो अब हम इसकी बूंदी बना लेंगे।
तेल मैंने पहले से ही गर्म करने रख दिया था और बूंदी बनाने के लिए हम इस तरह के जारे का यूज़ करेंगे, जिसके पीछे इस तरह के थोड़े दूर दूर छेद है। और एक और भी जारा आता है स्टील का, आप इसका भी यूज़ करके बूंदी बना सकते हैं, इससे भी बहुत अच्छी बूंदी बनेगी। और अगर दोनों में से एक भी ना हो आपके पास तो बिना जारे की बूंदी कैसे बनानी है वो भी मैं आपको आगे दिखाती हूँ। तो अब जारे को कढ़ाई के ऊपर रख के हमने जो बैटर बनाया था उसे एक बार हम मिक्स कर लेंगे और एक से डेढ़ लेडल भर के बैटर हमें जारे के ऊपर डालना है। और नीचे आप देख ही सकते हैं कि गोल गोल बूंदियाँ गिरना शुरू हो चुकी है। तो दूसरा आधा लीडल भी मैं इसके ऊपर डाल देती हूँ। एक बार में ज़्यादा बैटर ना डालें क्योंकि बूंदी को कढ़ाई में जगह भी मिलनी चाहिए। अब इस जारे को हम हटा लेंगे और बीच बीच में चलाते हुए स्लो फ्लेम पे हमें इसे आधे मिनट तक यानी कि 30 सेकंड तक फ्राई कर लेना है। बहुत ज़्यादा इसे फ्राई नहीं करेंगे। तो ये देखिए कितनी अच्छी गोल बूंदी बनी है। स्लो फ्लेम पे क्रिस्पी होने तक मैंने बूंदी को फ्राई किया है तो अब हम इसे बाहर एक टिश्यू पेपर पर निकाल देंगे। और दूसरी बूंदी भी हमें सेम इसी तरह से बना लेनी है। अब दूसरी बार बूंदी बनाने के लिए जो जारा है उसे हमें पानी से धोकर कपड़े से पोंछ लेना है, उसके बाद ही हम दूसरा बैच रेडी करेंगे। तो ये देखिए जारा मैंने अच्छे से क्लीन कर लिया है, अब सेम उसी तरह से हम बूंदी बनाएँगे। अगर आपके बैटर की कंसिस्टेंसी परफेक्ट होगी तो आपकी बूंदी गोल ही बनेगी। तो बस एक से डेढ़ लेडल भर के ही हमें बैटर डालना है, ज़्यादा नहीं डालेंगे। इसे भी हम बीच बीच में चलाते हुए फ्राई कर लेंगे। ये बूंदी भी हमारी फ्राई हो चुकी है तो इसे भी हम सेम बाउल में निकाल लेंगे। जारे को थोड़ा सा कढ़ाई के ऊपर टैप करें ताकि जो एक्सेस ऑयल हो वो नीचे कढ़ाई में ही गिर जाए। अब आपके पास बूंदी का झारा ना हो तो घर में हम जो गाजर और खीरा कद्दूकस करने के लिए ग्रेटर यूज़ करते हैं उसकी मदद से भी आप आसानी से boondi laddu बना सकते हैं। तो ग्रेटर को हम कढ़ाई के ऊपर उल्टा पकड़ेंगे और उसमें बैटर ऐड करेंगे तो कढ़ाई में नीचे गोल गोल बूंदी गिरना शुरू हो जाएगी। और मीडियम होल वाली जो ग्रेटर हो उसी का यूज़ करें, बड़े होल वाली ग्रेटर नहीं चलेगी। तो ये देखिए कोई मान नहीं सकता कि ये हमने बिना जारे की बनाई है, एकदम परफेक्ट गोल बनी है। ये बूंदी भी अच्छे से फ्राई हो गई है तो इसे भी हम सेम बाउल में निकाल लेंगे। तो इसी तरह से सारी बूंदी मैंने फ्राई कर ली है, टोटल चार बैचेस में हमारी बूंदी रेडी हुई है।
अब हमारी सारी बूंदी फ्राई होकर तैयार है तो जो टिश्यू पेपर है उसे हम निकाल देंगे और आप देख सकते हैं कितना सारा ऑयल इसने एब्जॉर्ब किया है। अब जो चाशनी हमने ढक के रखी थी उसे भी हम खोल लेंगे। स्लो फ्लेम पे चाशनी को मैंने गैस पे गरम करने रख दिया है। चाशनी ठंडी नहीं होनी चाहिए वरना बूंदी चाशनी एब्जॉर्ब नहीं करेगी। तो सारी बूंदी हम चाशनी में डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बूंदी को हमें चाशनी के अंदर एक मिनट तक पकाना है स्लो फ्लेम पे और फिर इसे हम ढक्कन ढक के दस मिनट तक ऐसे ही रहने देंगे ताकि बूंदी जो है वो सारी चाशनी अपने में एब्जॉर्ब कर ले। तो पहले तो इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। एक मिनट तक स्लो फ्लेम पे मैंने इसे कुक किया है। अगर आप एक बूंदी हाथ में लेकर चेक करेंगे तो अभी भी बूंदी हमारी सॉफ्ट नहीं हुई है, अभी भी ये क्रिस्पी है, मतलब कि चाशनी जो है वो बूंदी ने एब्जॉर्ब नहीं की है। तो अब इसके ऊपर ढक्कन ढक के 10 मिनट इसे ऐसे ही रहने देंगे, उसके बाद हम लड्डू बनाएँगे। टोटल 10-12 मिनट बाद हम बूंदी को देख लेते हैं। तो अब आप देख सकते हैं कि बूंदी ने जो भी चाशनी दिख रही थी वो सारी एब्जॉर्ब कर ली है। बीच में मैंने दो बार ढक्कन खोल के मिक्स किया था, वरना सिर्फ नीचे नीचे की ही बूंदी चाशनी ऑब्जॉर्ब करती और ऊपर की ऐसे ही रह जाती। तो मिक्स करना बहुत ज़रूरी है। और जो हमारा बूंदी का मिक्सचर है वो भी वार्म है। तो अब हम इसमें से लड्डू बनाएंगे। थोड़ा सा मिक्सचर हाथों में लेकर हम लड्डू बनाएंगे। लड्डू की जो साइज़ है वो आप अपने अनुसार छोटी बड़ी जैसे चाहे वैसे रख सकते हैं। बहुत ही आसानी से हमारे लड्डू बाइंड हो रहे हैं। तो इसे हम एक प्लेट में रख देंगे और बाकी के सारे लड्डू हमें सेम इसी तरह से बना लेने हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सारे लड्डू मैंने रेडी कर लिए हैं। अब इसके ऊपर गार्निश के लिए हम काजू और पिस्ता का चूरा रखेंगे ताकि ये दिखने में और भी अच्छा लगे। ये लड्डू बहुत ही टेस्टी लगते हैं, आप इसे एक बार ज़रूर बनाइएगा। फ्रेंड्स, ये हमारे सारे बूंदी के लड्डू बनके तैयार हैं। इस हनुमान जयंती पे आप भी इन लड्डुओं को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। अगर आपको आज की मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब बटन के बाजू में जो बेल आइकन है उसे भी दबाएं ताकि आपको मेरे हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अगर आपको मेरा यही वीडियो गुजराती में देखना हो तो उसकी भी मैंने लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.